क्या आप अपने ग्रो एप्लीकेशन के अंदर किसी भी शेयर को आपने होल्ड करके रखा हुआ है अपने होल्डिंग में, और आप ग्रो एप्लीकेशन के अंदर एक जो नया फीचर आया हुआ है DDPI, उसे आप एक्टिवेट करना चाहते हैं तो कैसे आप एक्टिवेट करेंगे? जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, जब हम ग्रो एप्लीकेशन के अंदर किसी भी शेयर को बाय करके रखते हैं यानी कि होल्ड में रखते हैं, होल्ड में रखने के बाद जब हमारा एक दिन पूरा हो जाता है और अगले दिन जब हम उस शेयर को सेल करते हैं तो यहाँ पर हमें यहाँ पर CDCL का टी पिन इंटर करना होता है और हमारे नंबर पर एक OTP आता है। तो अब क्या होगा कि अगर आप इस फीचर को चालू कर लेंगे, जो आपको एक इसमें एक नया फीचर मिला है DDPI के नाम से, इसे अगर आप चालू कर लेंगे, चालू करने के बाद क्या होगा कि जब भी आप अपने होल्डिंग के किसी भी शेयर को आप सेल करेंगे तो यहाँ पर आपको CDCL का टी पिन और आपको OTP इंटर नहीं करना होगा, डायरेक्ट आपका वेरीफाई हो जाएगा और उसे आप सेल कर पाएंगे। तो बस आपको यहाँ पर होल्डिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप होल्डिंग के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलेगा एक्टिवेट DDPI और आपको यहाँ पर दिखाई देगा सेल विदाउट टी पिन, यानी कि कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी टी पिन की, जो आपको CDCL की तरफ से मिलता है। तो बस आपको सेल विदाउट टी पिन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर बताया जाएगा कि इसे एक्टिवेट करने के लिए आपको एक सौ अठारह रुपये देने होंगे। तो सबसे पहले वैलेट में अपने जितने रुपए बोल रहे हैं उतने रुपए आपको ऐड कर लेना है। यहाँ पर बताया जाएगा sell stock without T PIN, आपको टी पिन की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप इस फीचर्स को एक्टिवेट कर लेते हैं, by activating DDPI you can skip T PIN और OTP for your for sell order. जब आप ऑर्डर को सेल करेंगे तो आपको ये फिर टी पिन की ज़रूरत और OTP की नहीं पड़ेगी, उसे आप स्किप कर पाएंगे। तो यहाँ पर मिल जाएगा आपको पे एंड एक्टिवेट और आपको फिर इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आप वेट करिएगा, आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपको पूरा का पूरा ई साइन करना होगा इस फीचर्स को एक्टिवेट करने के लिए। यहाँ पर मिल जाएगा सिग्न नाउ और आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने फिर से एक नया पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको इसकी टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना होगा। यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा इंटर वी आई यानी कि इंटर वी I D या फिर इंटर आधार नंबर। तो यहाँ पर आपको अपना वर्चुअल आईडी नंबर या फिर आपको अपना आधार नंबर इंटर करना होगा। तो हम यहाँ पर अपना आधार नंबर इंटर करेंगे, हमारे आधार पर एक OTP आएगा, जब यहाँ से हम भेजेंगे उसके बाद OTP को हमें यहाँ पर इंटर करना होगा। मैंने यहाँ पर अपना OTP इंटर कर दिया है, बस हमको यहाँ पर वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, डॉक्यूमेंट सिग्न सक्सेसफुली हो जाएंगे।
अब आपके सामने डायरेक्ट एक ऑप्शन आ जाएगा एक्टिवेट करने का, या फिर आपका ये एक्टिवेट हो जाएगा। इसमें आपका जो रुपए लगेगा उसमें बताया जाएगा कि आपको इतने रुपए का चार्ज लगेगा अगर आप इस फीचर को चालू करेंगे। तो अब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा DDPI will be activate working यहाँ पर विद इन टू वर्किंग डेज, यानी कि दो दिन का समय लगेगा और यह फीचर्स आपके ग्रो एप्लीकेशन के डीमेट अकाउंट पर चालू हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप अपने ग्रो एप्लीकेशन के अंदर आप DDPI activation in progress यानी कि इसे आप चालू कर सकते हैं। उसके बाद अपने होल्डिंग से किसी भी शेयर को आप बेचेंगे तो आपको टी पिन की और आपको OTP की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं आशा करूंगा आप समझ गए होंगे कि ग्रो एप्लीकेशन के अंदर D D D P I activate kaise kiya jata है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।